श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको पशुपति व्रत में उद्यापन की पूजा थाली तथा उद्यापन की पूजा विधि के बारे में मैं बताऊंगी। तो आइए जानते हैं पशुपति व्रत में उद्यापन की पूजा विधि और पूजा थाली की संपूर्ण जानकारी। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने अपने चैनल पर पशुपति व्रत की सुबह की पूजा थाली, सुबह की पूजा विधि और शाम की पूजा थाली और शाम की पूजा विधि का वीडियो अपने चैनल पर अपलोड किया है। चैनल पर विजिट करके आप वीडियो को आसानी से देख सकते हैं और जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
पशुपति व्रत भगवान शंकर का व्रत होता है। यह पांच सोमवार का व्रत होता है। पहले सोमवार से व्रत को धारण किया जाता है और पांचवें सोमवार पर इस व्रत का उद्यापन किया जाता है। इस व्रत में दो समय की पूजा का विधान होता है, एक सुबह के समय की पूजा और एक प्रदोष काल की पूजा। इस पूजा में हमें एक विशेष तरह से थाली तैयार करनी होती है और उसी थाली से हमें दोनों पहर की पूजा करनी चाहिए।
पशुपति व्रत में पहले सोमवार से लेकर चौथे सोमवार तक हमें वीडियो में बताए गए विधि के अनुसार सुबह और शाम की पूजा करनी है। उद्यापन के सोमवार यानी पांचवें सोमवार के दिन हमें सुबह की पूजा वीडियो में बताए गए विधि के अनुसार ही करनी है, लेकिन शाम की पूजा के समय हमें पशुपति व्रत का उद्यापन करना है। उद्यापन के लिए हमें जिन जिन सामग्रियों की आवश्यकता होती है वह सभी इस प्रकार है। जिस दिन आपके पशुपति व्रत का पांचवा सोमवार हो उस दिन सुबह की पूजा करने के बाद शाम की पूजा के समय हमें उद्यापन करना चाहिए। पशुपति व्रत का उद्यापन हमें शाम की पूजा के समय करना है। पशुपति व्रत के उद्यापन की पूजा के लिए हमें सुबह की पूजा थाली से ही पूजा करनी है। अलग से केवल हमें एक लोटा शुद्ध जल, मीठे का प्रसाद, छह दीपक, इसी के साथ एक नारियल जिस पर सात बार मौली लपेटा जाता है और अपनी श्रद्धा अनुसार, सामर्थ्य अनुसार कुछ दक्षिणा भी बांध दिया जाता है। इसके अलावा हमें एक व्यक्ति के दिन भर का सीधा के अनुरूप हमें कुछ अनाज दान करने के लिए निकालना चाहिए। और उद्यापन के समय हमें कोई भी चीज़ 108 की संख्या में लेना होता है, चाहे आप वह पुष्प ले सकते हैं, बेलपत्र ले सकते हैं, चावल का आखा दाना भी ले सकते हैं या फिर किशमिश के दाने भी ले सकते हैं। आप कुछ भी 108 की संख्या में ले सकते हैं। तो इन सब पूजा सामग्री से हम शाम के समय यानी उद्यापन के समय हम अपनी पूजा करेंगे। प्रसाद के तीन हिस्से करने के लिए आप दोना, पत्तल या कटोरी भी ले सकते हैं। तो आइए जानते हैं पशुपति व्रत में उद्यापन की सरल पूजा विधि के बारे में।
उद्यापन के व्रत में मैंने जो दान करने के लिए सीधा निकाला है, उसमें मैंने दाल, चावल, आटा, आलू, नमक, हल्दी, गरम मसाला, कुछ मिठाई तथा द्रव्य लिया है। उद्यापन की पूजा थाली को तैयार करके उसे किसी कपड़े से ढककर हम शिव मंदिर लेकर जाएंगे। शिव मंदिर पहुंचते ही शिव की चौखट को प्रणाम करेंगे, नंदी भगवान को प्रणाम करेंगे, उसके बाद महादेव को प्रणाम करके हम अपनी पूजा को शुरू करेंगे। जैसे हमने चार सोमवार की पूजा की है शाम के वक्त की, वैसे ही हमें उद्यापन के दिन भी वैसी ही पूजा करनी होती है। बस थोड़ा सा हमें कुछ बातों का ध्यान रखना होता है।
सबसे पहले शंकर जी के शिवलिंग को हम अच्छी तरह से साफ कर देंगे। शिवलिंग को साफ करने के बाद हम जलाभिषेक करेंगे। जलाभिषेक करने के बाद अष्टगंध चंदन से हम भगवान शंकर के शिवलिंग पर त्रिपुंड बनाएंगे, ओम लिखेंगे और राम लिखेंगे। शिवलिंग पर हम भस्म समर्पित करेंगे, अबीर तथा गुलाल दोनों समर्पित करेंगे।
इसके बाद शिवलिंग पर हम काला तिल, साबुत अनाज के रूप में चने की दाल, मूंग की दाल और किशमिश समर्पित करूंगी। और किशमिश चढ़ाकर मैंने बाबा को इत्र लगाया। इत्र लगाने के बाद भगवान गणेश जी, अशोक सुंदरी और माता पार्वती के स्थान पर पीला सिंदूर समर्पित करूंगी। इसके बाद हम बाबा के ऊपर बेलपत्र, समीपत्र, दूर्वा, पुष्प समर्पित करने के बाद हम बाबा का सुंदर श्रृंगार कर देंगे।
भगवान शंकर का यह पशुपति व्रत हम अपनी मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए करते हैं, चाहे वह विवाह हेतु मनोकामना हो,
मनचाही नौकरी प्राप्ति के लिए हो, संतान प्राप्ति के लिए हो या फिर रोग से मुक्ति के लिए हो।
नियम और संकल्प के साथ पशुपति व्रत करने से बाबा हमारी मनोकामना को अवश्य पूरा करते हैं।
तो देखिए, यहाँ पर मैंने भोले बाबा का समीपत्र, बेलपत्र, पुष्प, दुर्वा आदि से सुंदर श्रृंगार कर दिया है। अब हम बाबा को मीठे का भोग प्रसाद समर्पित करेंगे। यहाँ पर मैंने बाबा को भोग प्रसाद समर्पित करने के लिए आटे का हलवा बनाया है। आटे का हलवा का तीन हिस्सा बाबा के सम्मुख ही करेंगे। प्रसाद के तीन हिस्से आपको घर से करके नहीं लाने हैं, प्रसाद के तीन हिस्से आपको बाबा के सामने ही करने हैं। मीठे का भोग प्रसाद लगाने के बाद अब हमें एक नारियल, जिसमें हमने सात बार कलावा बांधा है और अपनी सामर्थ्य के अनुसार दक्षिणा बांधकर हमें इस प्रकार से शिवलिंग के पास रख देना है। इसके बाद हमने जो सीधा निकाला था उसको भी शंकर भगवान के शिवलिंग से टच करा के यानी छुआ के हमें एक किनारे रख देना है, या सीधा हमें उसी समय वहीं पर छोड़ के आ जाना है, वापस लेके नहीं आना है, मतलब कि दान कर देना है। नारियल को भी वहीं शिव मंदिर में छोड़ देना है, वापस घर को नहीं लाना है। इसके बाद हम छह दीपक को यहाँ इस तरह से सजा देंगे। इसके बाद हमने 108 की संख्या में जो भी कुछ लिया है, बेलपत्र, पुष्प, चावल का आखा दाना, उसको हम शिव मंत्रों का जाप करते हुए एक एक करके शिव जी के शिवलिंग पर चढ़ा देंगे। मैंने यहाँ चावल का आखा दाना लिया है और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जाप करते हुए मैं एक एक करके 108 बार इसको समर्पित करूँगी। दीपक को लगाते समय और प्रसाद लगाते समय आप इस बात का ध्यान रखें कि आप पार्वती जी के स्थान पर भोग प्रसाद या दीपक ना लगाएं। शिवलिंग के नीचे या फिर भूमि पर आप भोग प्रसाद और दीपक लगाएं। प्रसाद के तीन हिस्से करने के बाद और छह दीपक लगाने के बाद हम दीपक में पांच दीपक को प्रज्वलित कर देंगे और एक दीपक ऐसे ही रख देंगे बिना जलाए हुए। दीपक को प्रज्वलित करते हुए आप अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए बाबा से विनती करें, प्रार्थना करें। पशुपति व्रत में कोई पुस्तक या कहानी नहीं पढ़ी जाती है। बाबा के मंदिर में पांच दीपक प्रज्वलित करने के बाद आप बचे हुआ दीपक और प्रसाद के एक हिस्से को लेकर आप अपने घर वापस आ जाएं। घर वापस आते वक्त अपने घर के मुख्य दरवाजे या चौखट पर अपना मुख घर की ओर करके बैठ जाए। इसके बाद अपने सीधे हाथ की तरफ दीपक को रख दें। दीपक रखने से पहले एक पुष्प रख दें। जब हम मनोकामना पूर्ति के लिए दीपक प्रज्वलित करते हैं तो दीपक को आसन देते हैं। पुष्प का आसन देते हुए दीपक को रखकर दीपक को प्रज्वलित कर दें। दीपक को प्रज्वलित करते समय बाबा से प्रार्थना करें, विनती करें कि बाबा जैसे मैंने आपके मंदिर में दीपक लगाकर दीप मंदिर को प्रकाशमान किया, वैसे मेरी मनोकामना पूर्ति करके मेरी भी जीवन में प्रकाश कर दे। तो इस विधि द्वारा हमारे पशुपति व्रत के उद्यापन की पूजा विधि यहाँ संपन्न हो जाती है। पूजा संपन्न होने के बाद हमें प्रसाद में जो एक हिस्सा हम अपने घर पे लाए हैं उसको खाकर ही अपना व्रत खोलना चाहिए। तो इस विधि द्वारा हमारे पशुपति व्रत की उद्यापन पूजा विधि संपन्न हो जाती है। आशा करती हूँ आपको मेरे द्वारा बताई गई ये जानकारी अच्छे से समझ में आ गई हो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।